Good morning friends, welcome to Step Study Centre by Mukul sir. जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम अभी वर्तमान में LUCENT सामान्य विज्ञान तथा एनसीईआरटी सामान्य विज्ञान की कक्षाएँ चला रहे हैं। इसमें हम आने वाली परीक्षाएँ जैसे NDA, MPPSC, UPSC pre, MPPSC pre, CDS, assistant commandant, MP police तथा अन्य प्रतियोगी परीक्षाएँ जिसमें विज्ञान का बहुत महत्वपूर्ण रोल रहता है के लिए कक्षाएँ चला रहे हैं। इसमें आपको सबसे पहले क्या करना है कि जब भी मैं आपको लेक्चर पढ़ाऊँ तब आपको क्या करना है, एक रजिस्टर लेके बैठना है जिससे कि मैं जो जो पढ़ाता जाऊँ उसको आप नोट्स करते जाएं। और ऐसा नहीं कि एक पेज आज लिख लिया, दो पेज कल लिख लेंगे, ऐसा नहीं लिखना है। आपको रोज़ डेली लिखना है एक रजिस्टर में। नहीं तो आप सोचें कि हमने एक पेज लिख लिया एक एक पेज पर, दूसरा पेज लिख दिया पाँच पेज पर, नहीं। क्या है, जब तक आप सिक्वेंसली नहीं लिखेंगे ना, तो सिक्वेंसली लिखने से क्या होगा कि पूरी विज्ञान जब ही आपको समझ में आएगी, जब ही आपको याद कर पाएंगे। तो देखते हैं हम आज का मोटिवेशनल कोटेशन क्या है। तो बिना संघर्ष के कोई महान नहीं बनता। क्या लिखा है? बिना संघर्ष के कोई महान नहीं बनता। पत्थर पर जब तक चोट ना पड़े तब तक पत्थर भी भगवान नहीं बनता। इसको अच्छे से ध्यान रख लेना। जब तक आप संघर्ष नहीं करेंगे, जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे, जब तक आपका कुछ नहीं होने वाला। इसमें बताया गया है कि जब तक बिना संघर्ष के कोई महान नहीं बनता। जैसे अगर आप लोग मेहनत नहीं करेंगे ना तो आपका कुछ नहीं होने वाला है, लेकिन पत्थर पर जब तक चोट ना पड़े तब तक पत्थर ही भगवान नहीं बनता है। इसका अर्थात ये मतलब कहने का है कि जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे, जब आप मेहनत करना सीख लेंगे पूरी, आप जब मेहनत कर लेंगे ना तो तब अपने आप आपको सफलता मिल जाएगी और आप अपने आप में एक भगवान बन जाएंगे। भगवान तो बन नहीं सकते, लेकिन आप उस चीज़ के भगवान बन जाएंगे। जैसे आपने देखा होगा कि जो UPSC टॉपर होता है या फिर आईएएस टॉपर, आईएएस बन जाता है, उसके आपने फॉलोअर्स देखे होंगे कितने फॉलोअर्स हो जाते हैं एकदम से। जब वो नया नया टॉपर बनता है तो उसकी व्यू भी देखे होंगे, मिलियनों में व्यू जाते हैं। तो यही कहने का मतलब है कि अगर आपको अपने लाइफ में कुछ पाना है ना तो उसके लिए संघर्ष करना सीख लो। जिस दिन तुम संघर्ष करना सीख जाओगे ना, उस दिन वो तुम्हारी लाइफ में अपने आप आ जाएगा, ठीक ना। तो हम बढ़ते हैं आज के लेक्चर की तरफ। क्या है हमारा लेक्चर, ठीक। तो आज के लेक्चर में हमें पढ़ने थे ध्वनि के गुण। तो कितने प्रकार के ध्वनि के गुण होते हैं इनके बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। तो पहला आता है ध्वनि का परावर्तन होता है ध्वनि के गुणों में, दूसरा आता है ध्वनि का अपवर्तन, तीसरा आता है प्रणोदित कंपन, चौथा आता है ध्वनि का व्यतिकरण और पांचवा आता है ध्वनि का विवर्तन। अब इन ध्वनि के गुणों की थोड़ी विशेषताएं पढ़ लेते हैं। देखिए मैं बता रहा हूं आपको, मैं आपको डिस्क्रिप्टिव साइंस ही पढ़ाऊंगा और आपको ऑब्जेक्टिव बाद में पढ़ा दूंगा। लेकिन डिस्क्रिप्टिव पढ़ने से क्या होता है, चाहे आप ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हो चाहे UPSC की तैयारी कर रहे हो, दोनों में ही ये प्रॉफिट है और इसी में से आएगा। अगर आप ऑब्जेक्टिव पढ़ेंगे ना तो मुश्किल है अगर क्वेश्चन पूरे आए, लेकिन इसको पढ़ने से आपको पूरे क्वेश्चन आएंगे। तो देखिए क्या है आज का।
लेक्चर में ध्वनि के गुण। तो ध्वनि के गुण में सबसे पहले आता है ध्वनि का परावर्तन। कौन सा आता है? ध्वनि का परावर्तन। तो ध्वनि का परावर्तन क्या है? प्रकाश जैसा आपने देखा होगा कि पेन ले लेता हूँ मैं, चलो हाँ, आपने प्रकाश देखा होगा, पेन छोड़िए छोड़ो, प्रकाश देखा होगा आपने, ऐना देखा होगा। ऐने की जब प्रकाश की भांति ध्वनि भी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में चलकर माध्यम में चलकर पृष्ठ पर टकराने पर माध्यम में वापस लौट आती। क्या होता है? आपने देखा होगा कि आपने आपके घर में शीशा है, उस शीशे पर जब सूर्य का प्रकाश पड़ता है तो वो दूसरी तरफ उस जो सूर्य का प्रकाश आ रहा है उस तरफ उसकी परछाई एक आपको उजाला टाइप में दिखेगा। तो वो क्या होता है? सूर्य का प्रकाश परावर्तित हो जाता है शीशे से। उसी प्रकार जब एक ध्वनि है ना, ध्वनि किसी दीवार से टकराती है तो वापस अपने आप को लौट जाती है। जैसे आप लोगों को मालूम है कि आप लोग जब डीजे सुनते हैंगे तो डीजे सुनने या फिर आपके कमरे में बहुत बड़ा बक्सा लगा हुआ है तो आपने देखा होगा कि कितना आपका कमरा गूंजता है, क्योंकि वो ध्वनि क्या होती है, वहीं इकट्ठी वापस आती जाती, वापस आती, वापस आती, तो वो ध्वनि आपके कानों में गूंजती रहती है। तो यहाँ सीधा कहने का मतलब है ध्वनि का क्या होता है? परावर्तन होना, परावर्तन होता है। कैसे होता है? जैसे शीशे का परावर्तन और प्रकाश का परावर्तन होता है। अब आते हैं ध्वनि की तरंगें देर से अधिक होने के कारण इसका परावर्तन बड़े आकार के पृष्ठों पर अधिक होता है। समझ में आया? बड़े आकार के पृष्ठों पर होता है। देख, बड़े आकार का ये प्रश्न लिखा गया है यहाँ, पृष्ठों है, क्या है? पृष्ठों, यहाँ क्या है? पृष्ठों पर, क्या है? पृष्ठों पर। तो पृष्ठों से अधिक होता है दीवार। आपको बड़े आकार का मतलब क्या होता है? आप कभी बड़े बड़े पहाड़ के पास गए होंगे, आपने वहां पर चिल्लाया होगा अपना नाम या कुछ भी, तो आपने देखा होगा आपकी आवाज़ क्या होती है, परावर्तित होकर आपके वापस वापस आ जाती है। तो वही क्या होता है, उसका परावर्तन कहलाता है ध्वनि का। कुएं में आप कभी देख लीजिएगा करके, कुएं में आप अपना नाम लीजिए तो आपका नाम वापस बोला जाए, दोबारा दो तीन बार गूंजेगा। और बहुत बड़ी दीवार है, अगर आप कभी किले महल में गए होंगे अकेले तो वहां पर भी आपने इसको देखने को मिला होगा। तो देखिए आगे इसके थोड़े अंदर क्या क्या गुण हैं। तो इसके अंदर एक गुण पाया जाता है क्या, प्रतिध्वनि। आपने कभी भागवत वगैरह में गए होंगे तो जब एक पंडित जी बोलते हैं राधे राधे, तो उसमें आपने देखा होगा तीन चार बार वो राधे राधे का उच्चारण ऑटोमेटिक होता है, वही इको कहलाता है। जो ध्वनि किसी दृढ़ दीवार, पहाड़, गहरे कुएं आदि से टकराने के बाद सुनाई देती है उसे प्रतिध्वनि कहते हैं। ये तो सही है, लेकिन सरल एग्जाम में आप एग्जाम्पल मैं आपको बता चुका हूँ। अब स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए स्रोत और श्रोता के बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए? सत्रह मीटर। ये क्वेश्चन आता है, स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए स्रोत और श्रोता के बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए? तो कितनी होनी चाहिए आपको मालूम होना चाहिए, कितनी होनी चाहिए? सत्रह मीटर, ठीक ना। इसको ध्यान रखना, नहीं तो आप भूल जाएं। आप देखिए आगे, जब कोई ध्वनि हमारे कानों से होते हुए मस्तिष्क में जाती है, हमारे कानों से होते हुए मस्तिष्क में जाती है तो उसका प्रभाव कितने सेकंड तक रहता है? ये क्वेश्चन आ जाता है। तो उसका प्रभाव जीरो पॉइंट वन सेकंड तक हमारे मस्तिष्क में रहता है। कब तक रहता है? जीरो पॉइंट वन सेकंड तक हमारे मस्तिष्क में रहता है। एक चीज अतः यदि कोई ध्वनि इस अवधि से पहले आ जाएगी तो वह ध्वनि स्पष्ट नहीं सुनाई देगी। क्या यदि कोई ध्वनि इससे पहले आ जाएगी तो क्या हो जाएगी? मिक्सचर हो जाएगी। तो ना जो आप पहले सुन रहे हैं वो सुनाई देगा, ना जो आप सुनने वाले ना वो सुनाई देगा। प्रतिध्वनि द्वारा हमें, हम समुद्र की गहराई, अब क्वेश्चन आ जाता है कि हम समुद्र की गहराई किन किन ध्वनियों द्वारा माप सकते हैं, कौन सी ध्वनि द्वारा माप सकते हैं? तो प्रतिध्वनि द्वारा हम समुद्र की गहराई माप सकते हैं और समुद्र की गहराई माप सकते हैं। दूसरा वायुयान की ऊंचाई नाप सकते हैं, तीसरा पहाड़ की दूरी नाप सकते हैं, ठीक ना, इसको ध्यान रखना है। अब आता है अनुरणन। किसी हाल में ध्वनि स्रोत को बंद करने के बाद ध्वनि का कुछ देर तक सुनाई देना। आप कभी वेयर हाउस गए हैं जहाँ पर गेहूँ रखे जाते हैं, खाली वेयर हाउस में गए होंगे अगर, तो वहाँ पर आपने अपना नाम वगैरह या फिर आप निगे भी होंगे ना, तो आपकी जो पैरों की आवाज़ वो इतनी ज़ोर ज़ोर से गूंज रही हो, गूंजेगी उस कमरे में कि आपको लगेगा कि हाँ यार यहाँ बहुत ज़्यादा अनुरणन टाइप में है। तो अनुरणन का मतलब क्या होता है? अनुरणन का मतलब होता है एक बंद कमरे में आवाज़ का गूंजना अनुरणन कहलाता है। अब अनुरणन काल का मान हाल के आयतन एवं उसकी कुल क्षेत्रफल की लंबाई पर निर्भर करता है। काय पर निर्भर करता है? हाल के आयतन और क्षेत्रफल पर। ये जितना बड़ा हाल होगा उसका अनुरणन कितना होगा उतना ही बड़ा होगा, जितना छोटा अनुरणन होगा उसका उतना ही अनुरणन कम होगा। आप देख लीजिए सिनेमा, अब क्वेश्चन आ जाता है, इसको ध्यान रखना, बादलों में गर्जना काय का उदाहरण है? अनुरणन का, इसको ध्यान रखना। बादलों में गर्जना काय का उदाहरण है? अनुरणन का उदाहरण है। बादलों में गर्जना अनुरणन का उदाहरण है। दूसरा, सिनेमा घरों में अनुरणन को रोकने के लिए वहां की दीवारें कैसी बनाई जाती हैं? खुरदुरी। क्वेश्चन आ सकता है कि सिनेमा घरों की दीवारें खुरदुरी क्यों बनाई जाती हैं? वहां आपको लिख देंगे प्रतिध्वनि को कम करने के लिए, अनुरणन को कम करने के लिए, या फिर लिख देंगे ध्वनि के परावर्तन को रोकने के लिए। तो आपको कहाँ क्या लगा देना है, यदि ये आए क्वेश्चन, अनुरणन को कम करने के लिए वहाँ की दीवारें या अनुरणन को रोकने के लिए वहाँ की दीवारें खुरदुरी बनाई जाती हैं। या फिर कॉन्फ्रेंस हॉल या फिर मीटिंग हाउस या फिर गोल्डन जुबली वगैरह जो भी होते हैं उन सब में ऐसी दीवारें बनाई जाती हैं जिससे कि वहाँ की ध्वनि दोबारा परिवर्तित ना हो। तो बढ़ते हैं हम आगे की तरफ, क्या है हमारा आगे का लेक्चर। अब आते हैं दूसरे पे, ध्वनि का अपवर्तन होता है। आपने पढ़े होंगे प्रकाश के नियम, अभी मैं पढ़ाऊंगा आगे चल के, लेकिन अभी तो पढ़ लीजिए। ध्वनि का अपवर्तन क्या कहलाता है, तो इसके बारे में थोड़ा देख लीजिए। जब ध्वनि एक तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती हैं तो उनका अपवर्तन हो जाता है। क्या हो जाता है? उनका अपवर्तन हो जाता है, अर्थात वह भी अपने पथ से क्या हो जाती है? विचलित हो जाती है। जैसे आपको मालूम है कि यदि यहाँ से ध्वनि जा रही है, जा रही ना ध्वनि, अब यहाँ से जा रही है ध्वनि इस साइड, अब यहाँ ये दीवार खड़ी है इतनी बड़ी, क्या खड़ी है? दीवार। तो अब ध्वनि क्या करेगी, यहाँ से जहाँ से ये रास्ता है यहाँ से निकल के यहाँ मेरे पास आ जाएगी, आपको दिख रहा होगा। अब आपके माँ बाप, आप अगर गेट लगा रहते हैं, गेट लगाए रहते हैं तो आपके माँ बाप या मम्मी या पापा बुलाते हैं तो बाहर से ध्वनि कैसे अंदर आ जाती है? जो गेट के अंदर जो सांसरें होती हैं, जो छेद पाए जाते हैं गेट के अंदर, इनके अंदर से ध्वनि अपने पास आ जाती है, ठीक ना। तो इसको ध्यान रखना है।
अब देखिए, दिन के समय सूर्य की गर्मी के कारण पृथ्वी के समीप की वायु का ताप पृथ्वी की पर की पृथ्वी की परतों की अपेक्षा अधिक होता है। कैसा होता है? पृथ्वी पर जो परतें पाई जाती है उसकी अपेक्षा क्या होता है? अधिक होता है, जिसके कारण पृथ्वी के समीप की वायु की परतों का घनत्व कम होता है। क्या होता है? पृथ्वी की पृथ्वी की समीप की पर, वायु की परतों का घनत्व क्या होता है? कम होता है। अर्थात यह माध्यम का कार्य करता है, यह पूरे माध्यम का कार्य करता है। कौन कार्य करता है? वायु कार्य करती है माध्यम का, इसको विशेष ध्यान रखना। क्वेश्चन ऐसा आ जा सकता है कि ध्वनि का माध्यम क्या है? तो ध्वनि का माध्यम क्या है? वायु है। बिना वायु के ध्वनि नहीं चल सकती। आपको अगर वायु नहीं है तो आप ध्वनि का प्रयोग नहीं कर सकते, इसको ध्यान रखना, ठीक ना। अब देख लीजिए कि इसमें लिखा है, हाँ सॉरी, हम्म, तो इसमें लिखा है ध्वनि के अपवर्तन के कुछ परिणाम दिन में ध्वनि का केवल ध्वनि के देख लीजिए, ये क्वेश्चन अच्छे से देखना। यहाँ क्वेश्चन आ सकता है कि दिन में ध्वनि, दिन में ध्वनि का केवल ध्वनि स्रोत के पास के क्षेत्रों तक ही सुनाई देती है, लेकिन रात्रि में दूर दूर तक क्यों? तो क्यों? ध्वनि के अपवर्तन के कारण। यहाँ आपसे क्वेश्चन ऐसा आएगा, ध्वनि में दिन का केवल ध्वनि स्रोत के पास से ही सुनाई देती है, जैसे जो बोल रहा है उसके पास से, लेकिन रात में दूर से सुनाई दी जाती है, उसका कारण क्या है? तो उसका कारण है ध्वनि का अपवर्तन। आप थोड़ा ये पढ़ लीजिए, मैक संख्या क्या होती है। तो मैक संख्या सबसे पहले बात आपको ये मालूम होना चाहिए, किसी माध्यम में किसी पिंड की चाल तथा उसी माध्यम में ताप व दाब की उन्हीं परिस्थितियों में ध्वनि की चाल के अनुपात को उस वस्तु की उस माध्यम के मैक संख्या कहते हैं। सबसे पहली बात आपको इसको अगर आपको नहीं आई समझ में तो दोबारा बोल देता हूँ। किसी माध्यम में किसी पिंड की चाल उसी माध्यम में ताप व दाब की उन्हीं परिस्थितियों में ध्वनि की चाल के अनुपात को उस वस्तु की मा, उस माध्यम में मैक संख्या कहते हैं। मैक संख्या बराबर किसी पिंड में, सॉरी, मैक संख्या बराबर किसी माध्यम में पिंड की चाल, इसके बराबर लिख देता हूँ मैं, दो मिनट पेन ले लूँ। किसी माध्यम में पिंड की चाल, माध्यम में पिंड की चाल क्या है पिंड की चाल बटे, इसको आप समझ लेना, उसी माध्यम में ध्वनि की चाल क्या है, ये पेन ज़्यादा बड़ा चलता है, उसी माध्यम में ध्वनि की चाल क्या आएगी, ध्वनि, इसको ध्यान रखना, उसी माध्यम में ध्वनि की चाल, ठीक ना। सुन तो रहे हो आप लोग, लिख सकते हो, फिर मिटा दे रहा हूँ। फिर देख लीजिए, अब आपको ये मालूम होना चाहिए ध्वनि संग जो मैंने बताई दिया अभी आपको क्या बताया है, मैक संख्या क्या होती है। अब मैक संख्या में आपको ये मालूम होना चाहिए, यदि मैक संख्या एक से अधिक है, क्या है, एक से अधिक, एक से बड़ी, तो क्या कहलाता है वो, पराध्वनिक कहलाता है। इसको ध्यान रखना, ये आ जाता है, क्या कहलाता है, पराध्वनिक, इसको याद रखना, पराध्वनिक। और यदि पाँच से अधिक है तो इसको कहते हैं अति पराध्वनिक, क्या कहते हैं, अति पराध्वनिक। और यदि उससे अधिक है तो देखिए यहाँ एक से अधिक है तो पराध्वनिक, पाँच से अधिक है तो अति पराध्वनिक, ठीक ना। इसको बस ध्यान रखना है आपको इन दोनों को। अब बढ़ते हैं हम आगे की तरफ, क्या है हमारा आगे का लेक्चर, तो देख लीजिए थोड़ा अच्छे से। हाँ तो देखिए अब आते हैं फोर्स्ड वाइब्रेशन क्या होता है। तो फोर्स्ड वाइब्रेशन क्या है तो इसको देख लीजिए। फोर्स्ड वाइब्रेशन का मतलब होता है प्रणोदित कंपन। क्या होता है? प्रणोदित कंपन। कंपन करने वाली वस्तु पर यदि कोई बाह्य आवर्त बल लगाया जाए जिसकी आवृत्ति वस्तु की स्वाभाविक आवृत्ति से कंपन करने की चेष्टा करती है, क्या करती है? कंपन करने की चेष्टा करती है, किंतु शीघ्र ही वस्तु आरोपित बल की आरोपित बल की आवृत्ति से स्तर आयाम के कंपन करने के लिए बाध्य हो जाती है, तो वह आवर्त बल के प्रभाव में वस्तु द्वारा उत्पन्न इस कंपनी को फोर्स्ड वाइब्रेशन अर्थात प्रणोदित कंपन कहा जाता है। क्या होता है कि आपको मैं बता दूं, इनकी परिभाषाएं नहीं पूछी जाती हैं वहां पर, इनका क्या पूछा जाता है समझने के लिए, क्या आपने इसको समझा, तो आप सब समझ लीजिए। क्या लिखा है, कंपन करने वाली वस्तु पर कोई बाह्य आवर्त बल, सबसे पहला तो यही है कि कौन सा आवर्त बल, बाह्य आवर्त बल लगाया जाए। सबसे पहला क्वेश्चन ये आ सकता है कि प्रणोदित कंपन में कौन सा बाहर, कौन सा बल लगाया जाता है, तो बाह्य आवर्त बल लगाया जाता है, ना कि आंतरिक आवर्त बल। अब इसके बाद आता है तो बाह्य आवर्त बल के प्रभाव की, क्या लिखो यहाँ देखिए, यहाँ पर बाह्य आवर्त बल के प्रभाव में वस्तु द्वारा उत्पन्न इसी कंपन को प्रणोदित कंपन कहते हैं। कंपनी नहीं है यहाँ, कंपन है, क्या है, कंपनी लिखा जाता है यहाँ पे, कंपन कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, कंपन कहते हैं। अब इसमें आता है एक अनुनाद। क्या आता है, ये अनुनाद आता है, इसके अंदर एक टॉपिक है अनुनाद। तो अनुनाद में प्रणोदित कंपन कंपनों की आवृत्ति वस्तु की स्वाभाविक आवृत्ति के बराबर होती है। क्या के बराबर होती है, वस्तु की स्वाभाविक आवृत्ति के बराबर होती है। अर्थात यदि बाह्य आवर्त बल आवृत्ति वस्तु की स्वाभाविक आवृत्ति के बराबर हो, क्या बाह्य आवर्त बल काय के बराबर हो, स्वाभाविक आवृत्ति के बराबर हो, तो कंपन अनुनाद, तब कंपन अनुनाद कहलाता है। क्या कहलाता है, तब कंपन अनुनाद कहलाता है। सन उन्नीस सौ उनतालीस में संयुक्त राज्य अमेरिका का टैकोमा पुल यांत्रिक अनुनाद के कारण ही क्षतिग्रस्त हो गया था। किस कारण क्षतिग्रस्त हो गया था? टैकोमा पुल यांत्रिक अनुनाद के कारण ही क्षतिग्रस्त हो गया था। हमारा रेडियो भी अनुनाद, अब क्वेश्चन ऐसा आएगा, क्वेश्चन देख लीजिए क्या है, मैं आपको बता रहा हूँ, जब भी मैं पढ़ाता हूँ तो आपको क्वेश्चन बताता जाता हूँ। क्वेश्चन क्या आएगा, रेडियो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो रेडियो अनुनाद के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रेडियो अनुनाद के सिद्धांत पर कार्य करता है। या फिर दूसरे नंबर क्वेश्चन कैसा आएगा, नदी के पुल पर सैनिकों को एक साथ पैर रखने की अनुमति नहीं होती है या रखने के चलने के लिए नहीं कहा जाता है, क्यों? क्योंकि यदि वो एक साथ पैर रखेंगे तो उसका आयाम कंपन उत्पन्न होगा और जिससे पुल टूटने का खतरा अधिक हो जाएगा। इसको ध्यान रखना है। रेडियो का के सिद्धांत पर कार्य करता है?
अनुनाद या फिर प्रणोदित कंपन के सिद्धांत पर कार्य करता है, इसको ध्यान रखना है। अब देखिए ध्वनि के विवर्तन क्या है, इसको देख लीजिए जल्दी जल्दी। ध्वनि का विवर्तन, तो ध्वनि का तरंग दैर्ध्य एक मीटर की कोटि का होता है। कितना होता है ध्वनि का तरंग दैर्ध्य? एक मीटर की कोटि का होता है। अतः जब इसी कोटि का कोई तरंग दैर्ध्य एक मीटर की कोटि, इसी सॉरी दो मिनट बता रहे अच्छे से, ध्वनि का तरंग दैर्ध्य एक मीटर की कोटि का होता है, अतः इसी कोटि का तरंग दैर्ध्य अवरोध ध्वनि ध्वनि के मार्ग में आता है तो ध्वनि अवरोध के किनारे से मुड़ जाती है और आगे बढ़ जाती है। मैंने अभी इसको बताया ही था आपको कि आप लोग यहाँ क्या कर रहे हैं, आपके लिए यहाँ गेट लगा है, एक लगा है, लेकिन आप हमें बुला रहे हैं कि सर, तो यहाँ से आवाज़ आ जाएगी, आ जाएगी। जब मैं कोचिंग पढ़ाता हूँ सुबह तो गेट खोलता हूँ तो ऐसे ही आवाज़ आती है, क्योंकि गेट तो लगा रहता है, तो ऐसा तो है नहीं कि गेट के फाड़ के आवाज़ आ जाएगी, नहीं आएगी, ठीक ना, इसको ध्यान रखना। आप देख लीजिए, मैंने बता दिया कि क्या होती है ध्वनि आगे पीछे से निकल के आगे बढ़ जाती है। इस घटना को ध्वनि का विवर्तन कहते हैं। यही कारण है कि बाहर से आने वाली ध्वनि खिड़की दरवाजों आदि से मुड़कर हमारे कानों तक पहुंच जाती है। मैंने अभी बताया कि जब मैं सुबह कोचिंग के लिए गेट खोलता हूँ, को लगे रहते हैं तो बच्चे बुलाते हैं तो कहाँ से आ जाती है, खिड़की दरवाजे से आ जाती। ध्वनि का व्यतिकरण, जब समान वृत्तीय आयाम की दो ध्वनि तरंगें, क्या, जब समान वृत्तीय आयाम की दो ध्वनि तरंगें एक साथ किसी बिंदु पर पहुंचती हैं तो उस बिंदु पर ध्वनि ऊर्जा का पुनः वितरण हो जाता है। तो उस बिंदु पर ऊर्जा का ध्वनि पुनः वितरण हो जाता है। क्या हो जाता है? पुनः वितरण का समझते हो, बांट बट जाती है। इस घटना को ध्वनि का व्यतिकरण कहते हैं। क्या कहते हैं इस घटना को? ध्वनि का व्यतिकरण कहते हैं। अब इसको अच्छे से समझ लेना। इसके बाद यदि दोनों तरंगें उस बिंदु पर एक ही कला में पहुंचती हैं, कला समझते हो माने एक ही प्रकार से पहुंच रही हैं, तो उससे कौन सा व्यतिकरण कहेंगे? उसमें ध्वनि क्या होगी? तीव्रतम होगी। आपको मालूम है धन और धन क्या हो जाएंगे, और ज़्यादा धन हो जाएंगे, तो क्या हो जाएगा? समपोषी व्यतिकरण हो जाएगा। इसमें क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगी ध्वनि तीव्रता, क्या होगी? अधिकतम होगी। लेकिन तरंगें विपरीत कला में हो, एक धन और एक ऋण पहुंच जाए तो क्या हो जाएगा? बेचारा कम हो जाएगी कि नहीं, क्योंकि धन हो रहा है, धन में बेचारा घट गया, कह रहे कम हो जाओ, तो वहाँ न्यूनतम होगी उसकी क्या कहती है वेग तीव्रता, और उसे कौन सा व्यतिकरण कहेंगे? विनाशी व्यतिकरण कहेंगे। इसको भी ध्यान रखिए, यदि सफ़ेद कलर वाले में पेन में दिख रहा होगा आपको, कौन सा व्यतिकरण कहेंगे? विनाशी व्यतिकरण कहेंगे। जब दोनों एक से हैं तो समपोषी, और दोनों एक से नहीं है तो विनाशी, इसको ध्यान रखना। और एक से आएंगे तो उसमें अधिक होगा और नहीं है तो कम होगा। अब देख लीजिए वायु स्तंभों की कंपनी, कंपन क्या होता है? कंपनी लिखा जाता है, वही मैं बता रहा हूँ आपको, गलत लिखा जाता है। <coughs> वायु स्तंभों का कंपन, तो स्वरक क्या होता है? स्वरक टोन, सरल आवर्त गति से जो ध्वनि उत्पन्न होती है वह स्वरक कहलाती है। सरल आवर्त गति से जो ध्वनि उत्पन्न होती है वह क्या कहलाती है? स्वरक कहलाती है। अब देख लीजिए स्वर क्या कहलाता है? आवर्त गति से जो ध्वनि उत्पन्न होती है, कैसे? आवर्त गति से जो ध्वनि उत्पन्न होती है वह उस ध्वनि उत्पादक का स्वर कहलाती है। वह उस ध्वनि उत्पादक का क्या कहलाती है? स्वर कहलाती है। इसको भी ध्यान रखना है। अब स्वर मापी क्या होता है? यदि यदि स्वर मापी के तार से लटकाया गया द्रव्यमान एम, यहाँ क्या है? एम है, बना दे रहे हैं हम एम, तार की त्रिज्या आर, घनत्व डी तथा दो सेतु, क्या लिखा है? सेतुओं, क्या है यहाँ? सेतुओं, सेतु जो नहीं सेतुओं, दो सेतुओं के बीच की दूरी एल हो तो मूल लंबाई बराबर मूल आवृत्ति बराबर, क्या? मूल आवृत्ति बराबर N equal to one upon two L root के अंदर M G upon pi R square D. क्या होता है? रूट के अंदर एम जी अपॉन, देख लें यहाँ पे रूट के अंदर एन इक्वल टू, दो मिनट पेन हटा दें, N equal to one upon two L करनी के अंदर M G upon pi R square D. ये फॉर्मूला पूछ लिया जाता है कभी कभी आपसे कि स्वर मापी का सूत्र क्या है, तो आपको लगाना है N equal to one upon two L root के अंदर M G square upon two, नहीं sorry M G upon pi R square D. क्या क्या है? N equal to one upon two L root के अंदर M G upon pi R square D, जहां पाई आर स्क्वायर का के बराबर है, तार की एक अंक लंबाई का द्रव्यमान है, एम तथा एम जी तार का तनाव टी है। तो बस आपको क्या करना है, मैंने इसको बताया ही, जब मैं भी आपको लेक्चर पढ़ाता हूँ तो इसके पहले ही बता देता हूँ कि आपको इनको नोट्स बनाने हैं अच्छे से, जो भी समझ में ना आए तो आप हमें उस कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, या फिर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप या इंस्टाग्राम पर या टेलीग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हैं। इन सब में आप और आपको जो भी डाउट है तो उसको आप डायरेक्ट हमसे कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। तो यही था हमारा आज का पहला लेक्चर। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.